हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का चैप्टर नंबर 4.4 है जिसका नाम है माई फाइनेंशियल करियर। ये हम करेंगे, इसके मैं आपको क्वेश्चन दूंगा। पहले मैं आपको वार्मिंग अप कराऊंगा, इसके बाद आपको इंग्लिश workshop कराऊंगा, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखो तो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मैंने एक लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलो अभी स्टार्ट करते देखते क्या है। यहाँ पे देखो पहला क्या है आपको, पहले आपको when you open a saving account at a bank you need to fill up the deposit form slip, observe the following forms and fill up your detail. तो देखो यहाँ पे ऐसा बताया जब भी आप आ, जो आपका बैंक रहता है सेविंग अकाउंट का, जब भी आप ओपन करते हो तो आपको कुछ फिल करना पड़ता है। तो देखो ये डिटेल्स आपको दी, यहाँ पे आपको फिल करना है, ठीक है। जैसे भी आपका रहे, जैसे ब्रांच आपका कहाँ का है, डेट आपको डालनी है, यहाँ पे देखो अकाउंट नंबर डालना है, यहाँ पे ऐसा करना है आपको, ठीक है। यहाँ पे एड्रेस हो गया, यहाँ पे आपका ईमेल हो गया, यहाँ पे फ़ोन नंबर हो गया, यहाँ पे आपका एड्रेस, यहाँ पे आपका रेसिडेंशियल रहेगा, यहाँ पे मोबाइल नंबर, यहाँ पे ऑफिस, ये सब आपको फिल करना है बस, ठीक है। आगे देखते हैं सेकंड में क्या है। सेकंड देखो आपको write in your own words. ये क्या है देखो, why does a bank need so many details of its customer, तो इसका देखो आंसर ये रहेगा। बी आपका what problems do customers face when they have to make a cash deposit at a bank, तो इसका आंसर देखो ये रहेगा। ओके, अभी देखो सी क्या आपको, what are the latest modern methods of depositing money in your own और समबडी एल्स अकाउंट, तो इसका देखो आंसर ये रहेगा। Then देखो आपको थर्ड क्या है, make a word web of at least twelve words related to banking, तो इसमें देखो आप ये आंसर लिख सकते हो। ओके, आगे देखो अभी आपको यहाँ पे देखो ये मार्जिन क्वेश्चन में आपको क्या है, देखो पहला क्या है, what makes the narrator nervous at a bank, तो इसमें देखो आप ये आंसर लिख सकते हो। उसके बाद क्या है देखो, what word should he have avoided in his request to see the manager, तो इसमें देखो आप ये आंसर लिख सकते हो। उसके बाद देखो why was the manager alarmed, तो इसका देखो ये आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखो क्या है आपको, who did he think was his visitor, तो इसमें देखो आप ये आंसर लिख सकते हो। ओके, अभी आगे देखते हैं आगे आपको क्या है। आगे देखो यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पे आपको what procedure did the author have to follow to open the account, तो इसका देखो ये आंसर रहेगा। तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन है, what error did the author make in the cheque, did he correct it, तो इसका देखो ये आंसर रहेगा। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं आगे आपको क्या है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको क्या है अभी, why did the author pretend to appear like a bad tempered man, तो इसका देखो ये आंसर रहेगा।
अभी आगे देखो आपको आगे क्या है। आगे आपको what decisions has the author taken after the episode at the bank, तो इसका देखो ये आंसर रहेगा। आगे देखो आपको क्या है, is the author's last decision wise, तो इसमें देखो आप ये आंसर लिख सकते हो। ओके, आगे अभी देखते हैं आगे क्या है। आगे देखो आपको इंग्लिश workshop है। इंग्लिश workshop में देखो आपको पहला क्या है, पहले आपको find from the lesson the times of the following, तो इसमें देखो आपको जो लिखना रहेगा ये सबके आंसर्स ये हैं। सेकंड क्या देखो, fill in the blanks choosing the appropriate word idioms from the lesson, तो देखो ये आपको जो A B C D E F है सबके आंसर देखो ये रहेंगे। थर्ड क्या आपको using the following points frame a character sketch of the narrator, support each character trait with instances from the lesson, जो कि ये आंसर रहेंगे। ओके, अभी देखो फोर्थ में आपको क्या है, फोर्थ में आपको दिया हुआ है rewrite the following in indirect speech, तो देखो आपको जो पाँच A B C D E F है, तो देखो पांचों को आपको इनडायरेक्ट स्पीच में इस तरीके से लिखना है। ओके, अभी आगे देखो फिफ्थ में आपको क्या है, फिफ्थ में आपको read the statement, write your, uh, views first and counter view later in two separate passages. Online net banking is better than going personally to the bank for transactions, views counter views. तो देखो इसमें आपको जो लिखना है दोनों में वो ये रहेगा। ओके, तो देखो ये जो सिक्स में आपको ये सिर्फ रीड करना है, इसमें आपको लिखना कुछ नहीं है। तो यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। ओके, अभी अगले वीडियो में आपको नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो मिले। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.